लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को, दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले दिल्ली में 28 जून को पहुझाएगा मानसून नई दिल्ली, राज़दानी के लोगों को बुद्वार से ही गर्मी सिराहत मिल जाएगी दिल्ली व आसपास के इलाके में 28 जून से की बारिश दर्च की जाएगी 30 जून तक दिल्ली में अच्छी बारिश होने का अनुमान है मौसम में बदलाव से अधिकतम तापमान में भी गिरावट दर्च की जाएगी मौसम वेज्ञानिकों के अनुसार मानसून की जो गती है उसके अनुसार अगले दो दिनों में पूरे उत्तर पश्चमी भारत में मानसून की बार्शी दर्च की जाने का अनुमान है मौसम वेग्याने कुल दीप श्रिवास्तव ने बताया कि दिल्ली व आसपास के इलाकों में प्रीमानसूस सक्रियें हो चुका है इसी के चलते मंगलवार को दिल्ली इंसियार सहित उत्तर पस्चमी भारत के कई इलाकों में आसामान में बादल रहे कई जगहों पर हलकी बूंदा बांदी व बारिश भी हुई बुद्वार दोपेर से राजदानी में अच्छी बारिश दर्च की जाएगी यह बारिश तिस जून तक रुक रुक कर जारी रहेगी शून ये आठ डिगरी गिरा तापमान दिल्डी व आसपास के इलाकों में मंगलवार को आसमान में बादल छाए रहने से अधिक्तम तापमान में लगबग आठ डिगरी सेलसियस की गिरावट दर्च की गई सुमवार को राजदानी में अधिक्तम तापमान 42.7 डिग्री सेलसियस रिकॉर्ड किया गया था यह सामाने से 5 डिग्री सेलसियस अधिक था वहीं मंगलवार को अधिक्तम तापमान 34.2 डिग्री सेलसियस रहा यह सामाने से 3 डिग्री सेलसियस कम है यह सामाने से 3 डिगरी सेलसियस अधिक है पालम इलाके में अधिक्तम तापमान 34.5 डिगरी सेलसियस रहा सुमवार को यहां अधिक्तम तापमान 43.6 डिगरी रहा था समय से पहले पहुचा मानसून मौसम विभा के अनुसार राजदानी में सामाने और पर मानसून 29 जून के बाद ही पहुचता है लेकिन इस साल मानसून 28 जून को ही पहुच जाएगा मौसम व्यग्यानिक दिल्ली में समय से मानसून पहुचने को अच्छे संकेत मान रहे हैं अगले सपता दिल्ली में अच्छी बारिश रह सकती है आज दिन भर आस्मान में रहेंगे बादल दोपहर बाद अच्छी बारिश के आसार मौसम वेज्ञानिकों के अनुसार बुद्वार को दिल्ली में सुबह से ही आस्मान में बादल रहेंगे वहीं दिन में कई बार रुक रुक कर बारिश होने की भी संभावना है अधिक्तम तापमान 32 डिग्री सेलसियस के करीब रह सकता है वहीं न्यूंतम तापमान 26 डिग्री सेलसियस तक पहुँच सकता है